हेलो फ्रेंड्स, Shivanya Rasoi में आपका स्वागत है। तो आज मैं उपस्थित हूँ Maggi-Omelette की रेसिपी के साथ। ये बहुत ही आसानी से और कम समय में झटपट बनकर तैयार हो जाता है। तो चलिए फटाफट रेसिपी की शुरुआत करते हैं। इसके लिए मैं यहाँ पे मैगी का पैकेट ले ली हूँ और उसमें मैगी का मसाला अवेलेबल रहता है। और यहाँ दूसरे प्लेट में मैं ली हूँ कटी हुई प्याज, नमक, अदरक और लहसुन। अब ये मेरा दो कप के करीब पानी है और ये उबल चुका है, तो मैं इसमें मैगी को डाल देती हूँ। अब मैं यहाँ पे थोड़ी सी नमक डाल दूँगी स्वाद अनुसार और ये जैसे जैसे उबलेगा वैसे वैसे देखिए सब अलग होते जाएँगे। और इस तरीके से मैं इसे तीन से चार मिनट तक पका लूँगी। और मैं इसमें डाल देती हूँ मैगी के मसालों को, जो कि पैकेट के साथ अवेलेबल रहता है। और मैं इसे करीब मीडियम फ्लेम पर तीन से चार मिनट तक पका लूँगी। मुझे इसे इतना पकाना है कि पानी इसमें अब्जॉर्ब कर ले और ये बिल्कुल पानी भी ना रहे इसमें। तब तक मैं यहाँ पे अंडे को फोड़ लेती हूँ। मैं यहाँ पे दो अंडे ली हूँ और मैं इसे एक बर्तन में डाल लेती हूँ। अब इसमें मैं ऐड कर लेती हूँ कटी हुई प्याज, स्वाद अनुसार नमक। आपको अंडे के हिसाब से नमक डालना है क्योंकि मैगी में मैं पहले से नमक डाल दी हूँ। और इसमें फिर डाल दूँगी कटी हुई लहसुन और अदरक। आप चाहे तो यहाँ पे ग्रीन वेजिटेबल्स का भी यूज़ कर सकते हैं, जिसमें गाजर, कैप्सिकम आते हों। और चाहे तो आप यहाँ पे ग्रीन चिली का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे ग्रीन चिली का यूज़ नहीं की हूँ। इस तरीके से मैं इसे डालकर एक स्पून की मदद से अच्छे से मिक्स कर लूँगी। और तब तक मैं चेक कर लेती हूँ मैगी को। ये हमारा मैगी हो चुका है, तो मैं इसे नीचे उतार दी हूँ, गैस का फ्लेम बंद कर दी हूँ। अब मैं उसी गैस पे रख देती हूँ कढ़ाई को। आप चाहे तो यहाँ पे फ्राइंग पैन का भी यूज़ कर सकते हैं। और मैं इसमें फेंटे हुए अंडे को डाल देती हूँ। अब मैं कढ़ाई को गोल घुमाते हुए अंडे को इस तरीके से फैला ली हूँ और मैं इसे दोनों तरफ पका ली हूँ। दोनों तरफ पकाने के बाद मैं यहाँ से पहले से बनाए हुए मैगी को एक तरफ रख दूँगी। हाफ पार्ट में मुझे इसे रखना है और हाफ पार्ट से मैगी को कवर कर देना है। और ये हमारा मैगी रेडी हो चुका है, तो मैं गैस का फ्लेम बंद कर देती हूँ और मैं इस हाफ पार्ट को इसे कवर कर देती हूँ। अब मैं इसे प्लेट में निकालती हूँ और मैं यहाँ पे टोमेटो सॉस, खीरा और प्याज के साथ इसे सर्व करती हूँ। आप चाहे तो इसे ब्रेकफास्ट या शाम के नाश्ते में बना सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी और झटपट बनने वाली रेसिपी है, तो आप इस तरह की रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपने फीडबैक को मेरे साथ शेयर कीजिएगा। और अगर रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक कर दीजिएगा और अगर इस चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।